Hello friends, welcome to Gurukul CLASSES. जैसा कि आपको पता है कि हम यहाँ पे प्रैक्टिस सेट को अपना लेके चल रहे हैं और जानते रहिएगा हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं 2018 में आए हुए कुछ क्वेश्चन को, जो कि आपका सामान्य अभिज्ञान या संप्रति प्रकरण, जिसे इंग्लिश में आप कहते हैं जर्नल अवेयरनेस या करंट अफेयर, जानते रहिएगा उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जानते रहिए कुछ लोगों के मन में ये क्वेश्चन है कि अगर एग्जाम जब होता है तो आपको क्वेश्चन पेपर तो मिलते ही नहीं, तो ये कहाँ से क्वेश्चन पेपर आ गया। तो जानते रहिएगा कुछ पब्लिशर हैं जो कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ उससे रिलेटेड रहते हैं और वो किसी न किसी तरह से अपना क्वेश्चन वहाँ पर मिल जाता है उनको, तो वो बाद में क्या करते हैं, एक बुक्स का आकार देकर उसको वो क्या करते हैं, प्रिंट करके वो मार्केट में उतार देते हैं। तो वो यहाँ से ही ये क्वेश्चन जो आपको ये डिस्कस कर रहे हैं, जानते रहिएगा ये जो क्वेश्चन लिया गए हैं ये पब्लिकेशन आपके शिल्पी पब्लिकेशन, ये नाम से आती है शिल्पी पब्लिकेशन, इलाहाबाद विश्वविद्यालय LLB प्रवेश परीक्षा सॉल्व पेपर के नाम से आती है। जानते रहिएगा आप इसको मार्केट से ले सकते हैं, इसमें सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। लेकिन एक चीज जानते रहिएगा, जो भी यहाँ क्वेश्चन आपको कराया जा रहे हैं प्रैक्टिस सेट, जानते रहिएगा इसमें जितने भी प्रैक्टिस सेट आपको करा रहे हैं इसमें से शायद ही ऐसा कोई प्रैक्टिस सेट होगा जिसमें मिस्टेक नहीं निकले। तो ऑप्शन यहाँ हमेशा मिसप्रिंट मिलते हैं, इसलिए जब भी आप इस तरह की कोई बुक्स लें तो उसको आप गूगल पे सर्च करके सारे ऑप्शन मैच करके तभी उसको आप स्टडी करें। तो जानते रहिएगा यहाँ आपको जो भी क्वेश्चन कराए जाते हैं वो यहाँ पहले गूगल पे एक एक क्वेश्चन को हम सर्च करते हैं, उसके बाद then जब पूरी तरह से क्लियर हो जाता है तभी आपको क्वेश्चन प्रोवाइड कराते हैं, इसलिए वीडियो आने में थोड़ा सा लेट भी हो जाता है। तो चलिए हम क्वेश्चन को डिस्कस करना शुरू करते हैं। देखिए हमारा पहले क्वेश्चन इक्यावन नंबर से देखिए शुरू हो रहा है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, मांडा, मांडा किस नदी के किनारे स्थित था। देखिए ऑप्शन ए में है चिनाब, बी नंबर पर है सतलज, सी नंबर पर है रावी, डी, डी नंबर पर है सिंधु। तो जानते रहिएगा जो मांडा जो था वो चिनाब नदी के किनारे स्थित है। चिनाब देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। बावन नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है, तो कौन सा है। देखिए ऑप्शन में है शतपथ ब्राह्मण, बी नंबर पर है अथर्ववेद, सी नंबर पर है यजुर्वेद और डी में है सुल्व सूत्र या सुलभ सूत्र भी कहते हैं इसे। तो जानते रहिएगा जो वैदिक गणित का जो महत्वपूर्ण अंग है वो सुलभ सूत्र या सुलभ सूत्र। देखिए कहाँ है ऑप्शन नंबर डी, तो डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिएगा तिरपन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि महात्मा बुद्ध का जन्म स्थल था, तो महात्मा बुद्ध का जन्म स्थल कौन था। तो जानते रहिएगा महात्मा बुद्ध का जो जन्म स्थल था वो था लुम्बिनी। लुम्बिनी देखिए कहाँ है, option number D, D number को हम क्लिक कर देंगे। देखिए और क्वेश्चन भी कट रहे हैं, फिलहाल जितने भी क्वेश्चन अभी स्क्रीन पे दिख रहे हैं पहले उसको हम डिस्कस करेंगे, फिर जो नहीं दिख रहे हैं फिर उनको भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए यहाँ उनसठ नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी। तो जानते रहिएगा संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुई थी वो हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। तो 9 दिसंबर 1946 देखिए कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए साठ नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि संविधान की प्रारूप समिति का अध्यक्ष थे, तो संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे। तो जानते रहिएगा अध्यक्ष थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो देखेंगे डॉक्टर बी आर अंबेडकर देखिए कहाँ है, देखिए आए ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट देखिए वो सारे क्वेश्चन आ गए जो अभी तक कट रहे हैं। देखिए चौवन नंबर पर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, इब्न बतूता कहाँ का निवासी था। तो जानते रहिएगा इब्न बतूता जो था वो मोरक्को का निवासी था। मोरक्को देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। और ठीक जानते रहिएगा जो इब्न बतूता का जो पूरा नाम था वो था मुहम्मद बिन अब्दुल्ला इब्न बतूता। और जानते रहिएगा ये भारत में आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में, जानते रहिएगा। पचपन नंबर देखिए क्वेश्चन आया है, तैमूर लंग ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया था? तो जानते रहिएगा तैमूर लंग जो था उसने भारत पर आक्रमण किया था तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। तेरह सौ अट्ठानवे देखिए कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। और एक चीज जानते रहिएगा तैमूर के बारे में, तैमूर को विश्व के सबसे बड़े क्रूर हत्यारे, लुटेरे और दंगाई के रूप में पहचान इसकी की जाती है। जानते रहिएगा बहुत ही निर्दयी टाइप का इंसान माना जाता है इतिहास में। छप्पन नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? तो जानते रहिएगा हल्दी घाटी का जो युद्ध जो था वो लड़ा गया था 18 जून 1576 में। तो 18 जून 1576 देखिए कहाँ आया है, देखिए ये आया है ऑप्शन नंबर देखिए बी में आया है 1576, इसलिए हम बी नंबर को क्लिक कर देंगे। और जानते रहिएगा यह जो युद्ध जो 18 जून 1576 को जो ये लड़ा गया था हल्दी घाटी का युद्ध, ये लड़ा गया था महाराणा प्रताप की समर्थन करने वाले घुड़सवारों और धनुर्धारियों और अकबर की सेना। सत्तावन नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था, तो कौन था?
के बीच में।
तो जानते रहिएगा भारत का जो प्रथम गवर्नर जनरल था वो था Lord William Bentinck. Lord William Bentinck देखिए कहा ऑप्शन नंबर सी में है, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए इकसठ नंबर ऊपर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतीय संघवाद को किसने सहकारी संघवाद कहा है? तो जानते रहिएगा भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद कहा था जी जस्टिन। जी जस्टिन देखिए कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। बासठ नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता निहित है? तो जानते रहिएगा वो अनुच्छेद है अनुच्छेद उन्नीस। देखिए अनुच्छेद उन्नीस कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिएगा तिरसठ नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? तो जानते रहिएगा एक वर्ष में कम से कम दो बार संसद की बैठक होना आवश्यक है। दो बार देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी में है, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए चौसठ नंबर पे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्ष के लिए होता है? तो जानते रहिएगा भारत का जो, जो भारत के जो राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो पांच वर्ष के लिए होता है। पांच वर्ष देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। अट्ठावन नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया? तो जानते रहिएगा कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव पारित किया था 1942 को। तो 1942 देखिए कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर डी आया है, तो डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। और एक चीज जानते रहिएगा ये जो पारित हुआ था वो अगर डेट अगर आ जाता है डेट, तो जानते रहिएगा वो डेट है 8 अगस्त 1942 ईस्वी में, तो जानते रहिएगा। पैंसठ नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष होता है, तो कौन होता है? तो जानते रहिएगा भारत सरकार को जो संवैधानिक अध्यक्ष होता है वो है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति देखिए कहाँ आया है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट नंबर देखिए छियासठ नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है, तो कब तक का होता है? तो जानते रहिएगा राज्यसभा के जो सदस्य हैं उनका कार्यकाल छह वर्ष का होता है। छह वर्ष देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी, तो इसी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। सड़सठ नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि लोकसभा में अधिकतम सीटों की संख्या हो सकती है, तो कितनी हो सकती है? तो जानते रहिएगा लोकसभा में अधिकतम जो सीटों की संख्या हो सकती है वो हो सकती है पांच सौ बावन। पांच सौ बावन देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी, तो डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिएगा अड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे, तो कौन थे? तो जानते रहिएगा प्रथम लोकसभा जो अध्यक्ष थे वो थे जीवी मावलंकर। जीवी मावलंकर देखिए कहाँ आया है, देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। और जानते रहिएगा जीवी मावलंकर का जो पूरा नाम है वो उनका पूरा नाम है गणेश वासुदेव मावलंकर। जानते रहिएगा जीवी मावलंकर जो पूरा नाम है, फुल फॉर्म है, वो गणेश वासुदेव मावलंकर। तो ऐसा नहीं कि अगर जीवी मावलंकर आप याद कर लें और कहीं फुल फॉर्म में आ जाए गणेश वासुदेव मावलंकर तो आप कंफ्यूज हो जाए, जानते रहिए दोनों नाम एक ही हैं। नेक्स्ट देखिए चौहत्तर नंबर ऊपर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है। देखिए ऑप्शन ए में है प्रति व्यक्ति आय से, बी नंबर पे है राष्ट्रीय आय से, सी नंबर पे है साक्षरता से, डी में है जनसंख्या से। तो जानते रहिएगा हिंदू वृद्धि की जो दर है वो संबंधित है राष्ट्रीय आय से। तो राष्ट्रीय आय देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर हम क्लिक कर देंगे। पचहत्तर नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन मुद्रा का कार्य नहीं है। देखिए ऑप्शन ए में है मूल्य का मापन, बी नंबर पे है मूल्य का हस्तांतरण, सी नंबर पे है मूल्य का संचय और डी में है मूल्य का स्थिरीकरण। तो जानते रहिएगा इसमें चारों की अगर हम बात करें तो जानते रहिएगा मूल्य का स्थिरीकरण जो है ये मुद्रा का कार्य नहीं है। ये देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। उनहत्तर नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विधान परिषद के कितने सदस्य राज्य के राज्यपाल द्वारा मनोनीत होते हैं। तो जानते रहिएगा विधान परिषद के जो सदस्य होते हैं वो राज्यपाल द्वारा नियुक्त होते हैं एक बटा छह। तो एक बटा छह देखिए कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर बी आया है, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए सत्तर नंबर पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस राज्य में विधानसभा के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है। तो जानते रहिएगा वो है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य में विधानसभा के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है। तो उत्तर प्रदेश देखिए कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिएगा यहाँ पे आ जाएंगे छिहत्तर नंबर देखिए क्वेश्चन आ जाएंगे यहाँ पे। देखिए क्या कह रहा है कि भारत में रुपए का अवमूल्यन पहली बार किस वर्ष किया गया था। तो जानते रहिएगा भारत में जो रुपए का जो अवमूल्यन जो था वो किया गया था उन्नीस सौ उनचास को। उन्नीस सौ उनचास देखिए कहाँ आया है, देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए आया है, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए सतहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारत की प्रथम खनिज नीति कब घोषित की गई। तो जानते रहिएगा भारत की जो प्रथम खनिज नीति थी वो जो है घोषित की गई थी उन्नीस सौ इक्यावन को। तो उन्नीस सौ इक्यावन देखिए कहाँ आया है, देखिए यह है ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए अठहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नीली क्रांति का संबंध किससे है। तो जानते रहिएगा नीली क्रांति का संबंध है मत्स्य पालन, मतलब मछली पालन से। देखिए ऑप्शन कहाँ आया है, ऑप्शन नंबर सी, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। इकहत्तर नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत में पंचायती राज प्रणाली किस वर्ष शुरू हुआ। तो जानते रहिएगा भारत में जो पंचायती राज जो प्रणाली था वो शुरू हुआ था उन्नीस सौ उनसठ को। तो उन्नीस सौ उनसठ देखिए कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। देखिए बहत्तर नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारतीय अर्थव्यवस्था को सबसे अच्छे ढंग से किन शब्दों में व्यक्त किया जा सकता है। तो भारतीय जो भारतीय जो अर्थव्यवस्था है वो क्या है, ऑप्शन ए में है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है, बी नंबर पे समाजवादी अर्थव्यवस्था है, सी में परंपरा परंपरा जो परंपरागत जो अर्थव्यवस्था है, या डी में है मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो जानते हैं कि जो भारतीय अर्थव्यवस्था है वो पूंजीवाद और समाजवाद दोनों का मिश्रित अर्थव्यवस्था है, इसलिए हमारा डी नंबर ऑप्शन जो है वो क्लिक कर देंगे। फिर तिहत्तर नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है कि भारत में अधिकतर बेरोजगारी है तो किस तरह से है, ऑप्शन ए में है तकनीकी है, बी में है चक्रीय है, सी में है घर्षणात्मक है, या डी में आया है संरचनात्मक है। तो जानते रहिएगा भारत में जो अधिकतम या अधिकतर जो बेरोजगारी है वो संरचनात्मक है। संरचनात्मक देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी, तो डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिएगा यहाँ उन्यासी नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत में प्रथम रेलवे लाइन कब बिछाई गई थी? तो जानते रहिएगा भारत में जो प्रथम रेलवे लाइन जो बिछाई गई थी वो बिछाई गई थी अठारह सौ तिरपन को। तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी देखिए कहाँ आया है, देखिए ऑप्शन नंबर सी आया है, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए अस्सी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। तो सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो जानते रहिएगा वो है बृहस्पति। तो बृहस्पति को यहाँ पे देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। ऐसे भी जानते रहिएगा जितने भी ग्रह हैं उन सभी का नाम मिला लीजिए, जिस ग्रह का नाम सबसे बड़ा आपको दिखा लिखा हुआ दिखे वो समझ लीजिए सबसे बड़ा है। तो बृहस्पति सबसे बड़ा आपको मिलेगा। इक्यासी नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य है। तो ग्रीनविच रेखा से क्या तात्पर्य है, क्या मतलब है? तो जानते रहिए ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य है जीरो देशांतर। जीरो देशांतर देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। और थोड़ा सा कुछ बात जान लेते हैं ग्रीनविच के बारे में। तो जानते रहिएगा पृथ्वी पर जीरो देशांतर पर खींची गई जो रेखा होती है उसे हम कहते हैं माध्यान्ह रेखा भी कहते हैं, उसी को हम प्रधान मध्याह्न रेखा भी कहते हैं, उसी को हम प्रधान म्यामोत्तर रेखा भी कहते हैं, या इसी को हम ग्रीनविच रेखा भी कहते हैं। अब ये देखिए इसके कई नाम आपको बताए जा चुके हैं। जानते रहिएगा दुनिया का जो मानक जो समय होता है वो इसी रेखा से निर्धारित किया जाता है, और चूंकि लंदन के एक शहर जिसका नाम ग्रीनविच है इसी रेखा पर स्थित है, इसीलिए इसका नाम ग्रीनविच रेखा भी कहलाता है। नेक्स्ट नंबर देखिए बयासी नंबर देखिए क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, निम्न में से आग्नेय चट्टान कौन सी है? देखिए ऑप्शन ए में है स्लेट, बी नंबर पर है देखिए लाइमस्टोन, सी नंबर पर है ग्रेनाइट और डी नंबर पर है क्वार्टजाइट। जानते रहिए कि इन चारों में जो ऑप्शन नंबर सी है ग्रेनाइट, ये आपका आग्नेय चट्टान है, इसलिए सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए तिरासी नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, फ्यूजियामा किस देश का ज्वालामुखी पर्वत है? तो जानते रहिएगा फ्यूजियामा जो ज्वालामुखी है, जानते रहिएगा ये है जापान का ज्वालामुखी। जापान देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिएगा चौरासी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चिनूक, चिनूक है एक, तो क्या है? तो जानते रहिएगा चिनूक जो है वो अस्थानी हवा का नाम है। तो अस्थानी हवा देखिए कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर हम क्लिक कर देंगे। और जानते रहिएगा वैसे चिनूक एक अभी अगर प्रेजेंट की बात करें तो आपको पता होगा कि अमेरिकन एक हेलीकॉप्टर का नाम भी चिनूक है। नेक्स्ट नंबर देखिए तिरानवे नंबर ऊपर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, गोबर गैस में मुख्यतः होता है, तो गोबर गैस में सबसे ज्यादा किस गैस की मात्रा होती है, ऐसे भी क्वेश्चन हो सकता है। तो जानते रहिएगा वो है मीथेन गैस। मीथेन देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए चौरानवे नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, मुख से निकली लार किसका पाचन करती है? तो जानते रहिएगा मुख से निकली जो लार होती है वो स्टार्च का पाचन करती है। स्टार्च देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए पंचानवे नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम है, तो विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो जानते रहिएगा विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है वो है एस्कॉर्बिक अम्ल। तो एस्कॉर्बिक अम्ल देखिए कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर बी आया है, तो बी नंबर को हम नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन पचासी नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतनाट्यम नृत्य का संबंध किस राज्य से है?
क्लिक कर देंगे।
तो जानते हैं भारतनाट्यम जो नृत्य है वो संबंधित है तमिलनाडु से। तमिलनाडु देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए छियासी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारतीय लोक नृत्य नहीं है, तो कौन सा नहीं है, पहले ऑप्शन देख लेंगे। देखिए ए नंबर पे है घूमर, बी नंबर पे देखिए आया है कथकली, सी नंबर पे है गरबा और डी नंबर पे है डांडिया। तो जानते रहिए इन चारों में हम बात करें तो ऑप्शन नंबर जो बी आया है कथकली, ये भारतीय लोक नृत्य नहीं है, इसलिए बी नंबर को क्लिक कर देंगे। फिर देखिए सत्तासी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, विद्युत मात्रा की इकाई है, तो विद्युत मात्रा की कौन सी इकाई है? तो जानते रहिएगा विद्युत मात्रा की यहाँ जो इकाई है वो है एम्पियर। एम्पियर देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए अट्ठासी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, पारसेक इकाई है, तो पारसेक किसकी इकाई है, ये किससे संबंधित है? तो जानते रहिएगा ये है दूरी से संबंधित, इससे दूरी को मापा जाता है। तो देखिए कहाँ आया है, देखिए ऑप्शन नंबर ए आया है दूरी की, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिएगा नेक्स्ट नंबर देखिएगा ऊपर देखिए छियानवे नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 14 नवंबर 2017 को 15वीं भारत आसियान शिखर बैठक हुई थी, तो कहाँ हुई थी? तो जानते रहिएगा ये हुई थी फिलीपींस के मनीला नामक शहर में। तो यहाँ देखिए ऑप्शन कहाँ है, देखिए ऑप्शन ए में आया है मनीला, तो मनीला को हम यहाँ ऑप्शन ए को क्लिक कर देंगे। जानते रहिएगा ये देश फिलीपींस भी आ सकता है, क्योंकि मनीला जो है वो फिलीपींस में है। अगर कंट्री बात करेंगे तो फिलीपींस भी आ सकता है और उसका शहर मनीला भी आ सकता है। तो जानते रहिएगा मनीला जो है वो फिलीपींस में ही है। फिर देखिए सत्तानवे नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बीसवां अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म समारोह जो कि 18 से 14 नवंबर 2017 को संपन्न हुआ था, वो कहाँ हुआ था? तो जानते रहिएगा वो संपन्न हुआ था हैदराबाद में। हैदराबाद देखिए कहाँ आया है, ऑप्शन नंबर देखिए बी में आया है, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट देखिएगा नवासी नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि न्यूनतम न्यूनतम संभव ताप है, तो न्यूनतम जो संभव ताप है वो कितना है? तो जानते रहिएगा वो है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। और देखिए ऑप्शन कहाँ आया है, देखिए है ऑप्शन नंबर ए में देखिए है माइनस दो सौ तिहत्तर सेंटीग्रेड, इसलिए ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। देखिए नब्बे नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई है, तो जानते रहिएगा कंप्यूटर डाटा की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो होती है बिट। बिट देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए इक्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, परमाणविक नाभिक किसने खोजा था? तो जानते हैं परमाणविक जो नाभिक था वो खोजा था रदरफोर्ड ने। रदरफोर्ड देखिए कहाँ आया है, देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। बानवे नंबर देखिए क्वेश्चन आया है, भस्मों का स्वाद होता है, तो भस्मों का कैसा स्वाद होता है? तो जानते रहिएगा भस्मों का जो स्वाद होता है वो होता है खारा। खारा देखिए कहाँ आया है, देखिए ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिएगा अट्ठानवे नंबर देखिए क्वेश्चन आ जाइए, देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन, वर्ष 2017 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया, तो किसे दिया गया था? तो जानते रहिएगा वर्ष 2017 में जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो दिया गया था वो दो लोगों को दिया गया था, एक थे सरदार सिंह और दूसरे थे देवेंद्र झाझरिया। तो देखेंगे यहाँ ऑप्शन देखिए दो में से कोई एक आया है, देखिए ऑप्शन ए में ही आ गए हैं सरदार सिंह, और देखिए देवेंद्र झाझरिया कहीं नहीं आए हैं, तो हमें एक ही ऑप्शन चाहिए था, इसलिए ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे क्योंकि सरदार सिंह आ चुके हैं। फिर देखिएगा बानवे नंबर क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, बत्तीसवां ओलंपिक खेल 2020 में होगा। तो कहाँ होगा? तो जानते रहिएगा जो बत्तीसवां जो ओलंपिक खेल जो 2020 में जो होना था वो फिलहाल तो खैर टल गया है, लेकिन वो होना था जापान के टोक्यो शहर में। तो देखिए कहाँ आया, देखिए ऑप्शन नंबर देखिए आया है ए में आया है टोक्यो, तो ए नंबर को हम फिलहाल क्लिक कर देंगे, लेकिन चूंकि अब वो टल गया है तो अभी आप ये कह सकते हैं कि 2020 में कोई भी ओलंपिक होना नहीं है। फिर देखिएगा लास्ट देखिएगा सौवां नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वर्ष 2017 का ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया, तो किसे दिया गया था? तो जानते रहिएगा 2017 का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था वो दिया गया था कृष्णा सोबती को। तो कृष्णा सोबती देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे।
तो मैं भी आपको आइडिया लग गया होगा कि अगर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आपके लिए कैसे क्वेश्चन यहाँ सेट किए जा रहे हैं, आपको कुछ ना कुछ यहाँ आइडिया लग गया होगा। अगर सारी चीज़ें यहाँ क्लियर हो रही हैं, क्वेश्चन भी अगर समझ में आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक तो ज़रूर कर दें और आप कमेंट भी ज़रूर करें कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। तो वो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं and thank you very much for watching this video. Thank you.